हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके YouTube channel invest forever में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, एक दिन मार्केट में वॉलेटिलिटी क्या दिखाई दी जाती है या मार्केट एक दिन गिरता हुआ क्या दिखाई दे जाता है, लोग डरने लग जाते हैं। बट मैं हमेशा अपनी वीडियो में हमेशा आपको एक चीज़ बताता हूँ, कोई भी चीज़ लगातार ऊपर नहीं जाती, कोई भी चीज़ लगातार नीचे नहीं आती। याद रखिए, जब मार्केट गिरी थी तो कितनी बार यहाँ पर नीचे जाके ऊपर जाती थी, तो इस नीचे से ऊपर जाना या ऊपर से नीचे जाना थोड़े टाइम के लिए, और फिर दोबारा ऊपर जाना या फिर नीचे से ऊपर से नीचे आना, तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं रिट्रेसमेंट। ओके, और तो मार्केट को रिट्रेसमेंट करना बहुत जरूरी है। लगातार ऊपर जाएगी तो याद रखिए मतलब कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। बट अगर चीजें ऊपर जा रही है, थोड़ा सा नीचे आ रही है, रुक रही है, फिर ऊपर जा रही है, फिर नीचे आ रही है, रुक रही है, तो ये इसे कहते हैं रिट्रेसमेंट। और ये ही मार्केट का बिहेवियर होता है। तो लगातार ऊपर चीजें नहीं आती, लगातार नीचे नहीं जाती, रिट्रेसमेंट होता है। थोड़ी सी ऊपर जाने के बाद नीचे आती है, थोड़ी सी नीचे जाने के बाद ऊपर जाती है। ओके, इसी तरीके से चीजें चलती है। तो इस चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखें, माइंड में रखें। बट जिस तरीके से पिछले वीक यहाँ पर FIIs ने बाइंग करी है, जिस तरीके से यहाँ पर मार्केट ने एक बेहतरीन रिटर्न लास्ट वीक लगातार दी है, तो उसके बाद थोड़ा सा मार्केट का नीचे जाना लाजमी है। और अगर वो जाता है तो वो एक अच्छा संकेत होता है, बुरा संकेत नहीं होता। तो इसी चीज को यहाँ पर हम चार्ट के थ्रू समझेंगे, जानेंगे कि किस तरीके से कहाँ पर हमारे सपोर्ट दिखाई दे रहा है, कहाँ पर हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ताकि हम उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्रेड ले सके, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर समझ सके कि हमारा पोर्टफोलियो कितना गिर सकता है। ओके, और उसके अकॉर्डिंग हम समझ सके कि हमारा पोर्टफोलियो उसके बाद कितना भागेगा। तो इस चीज को जानना बहुत जरूरी है। तो वीडियो की तरफ आगे बढ़ेंगे, जानेंगे, बट बिफोर the video में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, ताकि इस तरीके के वीडियो आपको डेली बेसिस पे मिल सके। कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर सारा का सारा पैकेज मिलेगा, सब चीज आपको मिलेगा कि यहाँ पर किस तरीके से सपोर्ट रेजिस्टेंस सब निकालते हैं। प्लेलिस्ट बना रखी है, प्लेलिस्ट में जाके देखिए टेक्निकल की, वो ये सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगी, किसी से सीखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी और सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, दूसरा चैनल नितेश, उसका ट्रेडिंग दिल से हटा के हमने नितेश कुमार नाम लिख दिया है, तो नितेश कुमार उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो और ट्विटर को फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि ट्विटर में यहाँ पर चार्ट आते हैं। आज बिजी था 2 दिन से, तो इसलिए आपको बता नहीं पाया था, बट आज से दोबारा शुरू हो रहा है तो दोबारा हम यहाँ काम करते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे निफ्टी 50 की। ओके, निफ्टी 50 की अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर एग्जैक्टली हो क्या रहा है। तो यहाँ पर एक बार चार्ट ओपन हो जाता है, तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखिए, हमने जो आपको लेवल दे रखी है ऑलरेडी, ओके, उसी लेवल से चीजें यहाँ पर मैंने आपको बताया था, या तो उसी लेवल से चीजें गिरेगी या उसी लेवल से चीजें यहाँ पर भागती हुई नजर आएगी। तो हुआ क्या, हुआ ये कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जब मार्केट भागी थी तो उस लेवल से ऊपर जाके यहाँ पर रुकी थी। बट आज हुआ क्या, आज मार्केट थोड़ा सा नीचे गिरी, ओके। और नीचे गिरने पर याद रखिए एक कंसोलिडेशन टाइप में होता हुआ नजर आया, काफी नीचे गिरी। नीचे गिरने के बाद उस लेवल पर दोबारा गई जो लेवल हमने यहाँ पर दे रखा था। अगर आप यहाँ पर देख पाएंगे तो उस लेवल को यहाँ पर इसने टच किया, जो कि आज का हाई था 16,706, उस लेवल को टच किया और उसके बाद चीजें यहाँ पर दोबारा से थोड़े नीचे आती हुई दिखाई दी। तो मेरा कहने का मतलब क्या है, मेरा कहने का मतलब क्या है कि जी 16,706 का जो ये लेवल है एक बेहतरीन यहाँ पर रेजिस्टेंस है। और ऊपर और समझा जाए तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस और नजर आता है 16,800। तो यहाँ पर 16,700, 16,800 ये दो लेवल को निकालना बहुत जरूरी है। ये दो लेवल निकाले तो मार्केट यहाँ पर भागती हुई नजर आएगी। कहाँ की तरफ मार्केट भागती हुई नजर आएगी? 17,300 और 400 के बीच में, और उसके बाद 18,000 का लेवल यहाँ पर धीरे आता हुआ दिखाई देगा। बट जैसे कि लगातार चीजें ऊपर नहीं जाती तो नीचे भी नहीं आती। तो याद रखिए यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर चार्ट के हिसाब से आपको समझ में आएगा कि रेजिस्टेंस 16,700 और 800 का है, और रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस यहाँ पर 16,496 मतलब 16,500 के आसपास का है। तो जब तक 16,500 को इंटैक्ट है तब तक आपको डरने की जरूरत नहीं है। बट अगर वो टूटा तो चीजें और नीचे आएगी और फिर उसके बाद 16,300 का लेवल यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगा, 16,280 का लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये दो लेवलों को हमेशा याद रखना निफ्टी में, तो उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे, पैसा बढ़ेगा। भागने के लिए मेन उसे 16,800 का लेवल क्रॉस करना बहुत जरूरी है, जो कि चार्ट में हमारा दिख भी रहा है। और जो कैंडल बनी है वो दर्शाती है कि यहाँ पर गिरावट हो सकती है। बट गिरावट कब? जब आज का लो 16,564 इसे तोड़ा तब गिरावट होगी। बट अगर नहीं तोड़ा और अपने रेजिस्टेंस हाई को आज निकाल देता है और फिर उसके बाद यहाँ पर 16,800 को निकाल देता है तो बड़ी तेजी होगी। तो इस तरीके से यहाँ पर काम करना है उसी के अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं NIFTY MIDCAP की। निफ्टी MIDCAP देख लीजिएगा। ऑब्वियसली बात है हमारे पास मिड कैप और SMALLCAP ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ अगर पैसा कमाना है तो मिड कैप SMALLCAP में ही यहाँ पर आपको पैसा मिलेगा, लार्ज कैप में यहाँ पर इतना पैसा नहीं मिलेगा अगर आपको सीरियसली पैसा कमाना है, क्योंकि जितने बड़े लोग हैं वो उसी हिसाब से काम करते हैं। तो आज क्या हुआ, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में तो वो अच्छी तरीके से भागता हुआ दिखाई दिया यहाँ पर मिड कैप भी, बट आज की डेट में यहाँ पर ये थोड़ा सा नीचे आया। नीचे आने के बाद फिर ऊपर गया, 27 पॉइंट नेगेटिव था और एक रेजिस्टेंस पे, बिल्कुल रेजिस्टेंस पे यहाँ पर रुकता हुआ नजर आया, जो कि आप यहाँ पर चार्ट में देख भी सकते हैं। जो लाइन मैंने खींच रखी है वहीं पर ही रुकता हुआ नजर आया। अब इसे तेजी करने के लिए याद रखिए जो इसका कल का हाई था 29,236, इसे निकालना जरूरी है। इसे निकाला तो एक तेजी होगी जो यहाँ पर इसे 29,800 और 900 के पास ले जाएगी, और ये और उस सबसे मेन है 31,500 इधर तक लेके जाएगी, और उसके बाद जो तेजी होगी वो एक दूसरी तेजी नजर आएगी। तो वो बाद में हम बात करेंगे। बट कल की बात करें तो कल क्या नजर आता है, अगर इसने आज का हाई अपना क्रॉस कर लिया और कल का हाई क्रॉस कर लिया तो तेजी, और आज का इसने अगर लो तोड़ा तो याद रखिए गिरावट होती हुई नजर आएगी और उस गिरावट में 28,700 एज वेल एज यहाँ पर फिर 27,000 और 28,000 के लेवल यहाँ पर खुलते हुए नजर आएंगे। तो ये मिडकैप हो गया। इसके अलावा हम SMALLCAP की बात कर लेते हैं। निफ्टी SMALLCAP की बात करें तो निफ्टी SMALLCAP भी उसी रेंज में चल रही है। तो यहाँ पर देखिए 52 पॉइंट्स यहाँ पर नेगेटिव है, ओके। और जो कैंडल इसने बनाई है, ओके, एक तरीके से आप यहाँ कहते हैं स्पिनिंग टॉप यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। स्पिनिंग टॉप का मतलब क्या है? स्पिनिंग टॉप का हाई निकला तो तेजी, लो निकला तो यहाँ पर गिरावट। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे इसने जो कल का हाई बनाया था वो एक रेजिस्टेंस था, उसी रेजिस्टेंस को यहाँ पर इसने टच करके चीजें नीचे आई। और आज क्या हुआ, आज जो यहाँ पर चीजें गिरी तो यहाँ पर सपोर्ट को टच करके फिर ऊपर गई। तो यहाँ पर सपोर्ट जो आज का लो है ना 9075 का, वो सॉरी 9035 का, वो इसका सपोर्ट है। और ऊपर के लेवल की बात करूँ तो ऊपर 9153, इसे निकालना बहुत जरूरी है। इसे निकाला तो इसमें एक सेकंड राउंड ऑफ तेजी होगी जो इसे कहाँ ले जाएगी, जो इसे 9400 की तरफ ले जाएगी, जो कि यहाँ पर मेक और ब्रेक लेवल है। यहाँ पर अगर चीजें पहुंची तो या तो चीजें ऊपर जाएगी या लगातार नीचे आएगी। तो जैसे कि मैं बात बता रहा हूँ को होगा ये कि चीजें अब जैसे कि यहाँ पर पहले हायर लोज बनाते हुए चीजें नीचे आ रही थी, अब हायर हाइज बनाते हुए चीजें ऊपर जाएगी। तो इस चीज को आपको यहाँ पर समझना होगा और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपने आपको ट्रीट करना होगा। तो थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है, ओके, इस वीक में, बट उसमें आपको घबराना नहीं है, उसमें यहाँ पर बाइंग करनी है और जब बाइंग करेंगे एवरेज होगा तब यहाँ पर चीजें और अच्छी नजर आएगी। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं निफ्टी बैंक की। तो निफ्टी बैंक में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, निफ्टी बैंक अगेन यहाँ पर देखिए आज उसी रेंज में जहाँ कल क्लोज हुआ एज it is यहाँ पर भी आज क्लोज होता हुआ नजर आ रहा है। और इसने दोबारा यहाँ पर एक डोजी बनाई है, डोजी का हाई निकला तो तेजी, डोजी का लो निकला तो यहाँ पर गिरावट, अगर गिरावट होती है तो सपोर्ट यहाँ पर साथ में नजर आता है 36,080 के आसपास का, ओके, 36,080 या 36,100 के आसपास का। बट अगर हम बात करें इसे तेजी के लिए यहाँ पर इस लेवल को निकालना बहुत जरूरी है, जो कि कितना है 37,107, 37,107 का लेवल निकाला तो तेजी होगी और दूसरी तेजी 37,500 और 37,600 का लेवल निकालने पर होगी। तो वही है, लगातार चीजें ऊपर नहीं आती, लगातार नीचे नहीं आती, तो इस चीज को हमें समझना होगा। तो हमें उसी के अकॉर्डिंग एक्ट करना है, उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर चीजें खरीदनी है और उसी के हिसाब से हमें यहाँ पर ट्रेंड भी पता चलता है कि एक्चुअली यहाँ पर ट्रेंड क्या चल रहा है। निफ्टी IT की बात करें, निफ्टी IT ने तेजी दिखाई थी, ओके, और तेजी दिखाने के बाद आज जहां पर ये ऊपर गया था वो एक रेजिस्टेंस को टच किया, टच करके यहाँ पर नीचे आया। अब अगेन यहाँ पर इसे अगर तेजी करनी है तो कल का हाई जो था 28,549 उसे क्रॉस करना बहुत जरूरी है। उसे क्रॉस किया तो यहाँ पर इसका रेजिस्टेंस 29,370 के आसपास का है और उसके बाद अगर मैं बात करूँ 30,500 के आसपास का रेजिस्टेंस है। ये दो लेवल निकाले तो याद रखिए सेकंड राउंड ऑफ तेजी होगी। तो अभी कंसोलिडेशन मोड यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो पूरा कंसोलिडेशन मोड पे यहाँ पर निफ्टी IT चलता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा हम दूसरे इंडेक्स की बात कर लेते हैं, निफ्टी ऑटो। निफ्टी ऑटो ने लगातार तेजी दिखाई थी, एक बेहतरीन रिटर्न्स यहाँ पर दिए थे। और जैसे कि मैं यहाँ पर बता रहा हूँ हायर हाइज, देखिए एक यहाँ पर लो बनाने का, यहाँ हाई बनाया, फिर यहाँ हाई बनाया, फिर यहाँ हाई बनाया, फिर यहाँ हाई बनाया। अगेन अब इसे तेजी करने के लिए याद रखिए इसका जो कल का हाई था उसे निकालना बहुत जरूरी है, 12,690 और 12,700 इसे निकाला तेजी। बट यहाँ पर जो आज गिरा है इंडेक्स, उससे नजर आता है कि अब थोड़ा सा और गिरता हुआ नजर आएगा और सपोर्ट पे आएगा। 12,274 का सपोर्ट नजर आता है, बट अगर वो भी टूटा तो याद रखिए इसके बाद चीजें 12,116 और खराब होती हुई थोड़ा सा 12,000 के आसपास नजर आएगा। बट उसके बाद तेजी के लिए याद रखिए इसे अच्छे रिजल्ट अगर कंपनी के आ रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है ऑटो इंडेक्स ऊपर जाएगा, अदरवाइज फिर नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। अगेन यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर मेटल की। मेटल में यहाँ पर जैसे कि हमने बताया था कि एक गिरावट होने के बाद अब यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आ रही है और राउंडिंग टॉप बनाता हुआ नजर आ रहा है। ओके, और राउंडिंग टॉप बनाने के बाद शायद यहाँ पर चीजें अच्छी खासी होती हुई नजर आ सकती है और वहां से फिर यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ तक 5446 का लेवल एक महत्वपूर्ण लेवल है, इसे निकाला तो तेजी 5771 तक, अदरवाइज यहाँ पर शायद थोड़ी सी चीजें यहाँ पर नीचे आ सकती है। मेटल के रिजल्ट JSW के बड़े बेकार आए थे, ओके, किसी के अच्छे आ रहे हैं, किसी के बेकार आ रहे हैं, तो इस मिक्स रिजल्ट आ रहे हैं, तो इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर एक्ट करना है। ज़्यादा यहाँ पर तेजी करने की यहाँ पर अभी मत सोचिएगा, वरना यहाँ पर फंसने के ऊपर चांसेस रह सकते हैं। इसके अलावा FMCG की बात करें, FMCG में लगातार तेजी थी। जब यहाँ पर मैंने इंडेक्स देखा था मैंने आपको बता दिया था, और उस लेवल जो हमारा टारगेट था, ओके, उस टारगेट से भी यहाँ पर ऊपर चलता हुआ नजर आ रहा है। बट यहाँ पर आपको थोड़ा सा कॉशियस रहने की जरूरत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब ये हो सकता है कि ऊपर ले जाके हमें फंसाता हुआ नजर आए, बट ये भी हो सकता है कि हायर हाइज लगते हुए नजर आए, तो चीजें ऊपर से थोड़ा सा रिट्रेस होकर नीचे आए और उसके बाद दोबारा तेजी होती हुई नजर आए, ये भी हो सकता है। तो यहाँ पर डोजी बनती हुई नजर आई है, या फिर कह सकते हैं यहाँ पर स्पिनिंग टॉप बनता हुआ नजर आया है। लो टूटा तो नीचे, हाई टूटा तो ऊपर, बट यहाँ पर सपोर्ट नजर आता है 41,632 का। तो ये निफ्टी FMCG के बारे में यहाँ पर राय है। इसके अलावा दूसरे सेक्टर को भी आप इसी तरीके से ट्रेड ट्रैक कर सकते हैं और समझ सकते हैं, जो कि हमने यहाँ पर टेक्निकल की लिस्ट बनाई है, उसको जाके देखिएगा तो आपको चीज़ें समझ में आएगी किस तरीके से आप यहाँ पर on the basis of those technicals, 4 video है, आप यहाँ पर ये जो लाइंस है, जो horizontal trending line, okay, support resistance, ये सब कुछ आप सीखते हुए नजर आएंगे। तो हमें यहाँ पर फॉलो कर दीजिएगा। आज के लिए यहाँ पर इजाज़त दीजिए। इस वीडियो में दूसरी वीडियोज आएंगी, जाके देखिएगा। INVESTFOREVER को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए। नितेश कुमार चैनल को भी यहाँ पर सब्सक्राइब करिए, वहाँ पर भी शॉर्ट वीडियो आ रही है। और वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर और जितना हो सके सपोर्ट करिए। सपोर्ट करेंगे तो ऐसी वीडियो आपको लाते रहेंगे, सिखाते रहेंगे। So thank you so much, God bless.